अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस के अवसर पर सिटी पैलेस में सांस्कृतिक विरासत प्रशिक्षण शिविर का शुभारंभ हुआ है। हिज हाइनेस महाराजा सवाई पदन padmanabh singh ने इस शिविर का उद्घाटन किया। यह शिविर महाराजा सवाई मान सिंह द्वितीय संग्रहालय ट्रस्ट द्वारा पारंपरिक कलाओं की प्रतिनिधि संस्था रंगरीत और सरस्वती कला केंद्र के सहयोग से आयोजित किया जा रहा है। इस अवसर पर ट्रस्ट के अध्यक्ष महाराजा सवाई padmanabh singh ने कहा कि शिविर का उद्देश्य युवा पीढ़ी को हमारी समृद्ध संस्कृति, कला और शिल्प से परिचित कराना है। उन्होंने कहा कि यह शिविर युवाओं के लिए पारंपरिक विरासत, कला और शिल्प का ज्ञान और कौशल प्राप्त करने का बेहतर अवसर साबित होगा। उन्होंने यह भी बताया कि हमारा प्रयास है कि इस माह के शिविर को भविष्य में छह महीने या एक वर्ष के कोर्स में बदला जा सके। पिछले छब्बीस वर्षों से प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें जयपुर राज परिवार की कला और संस्कृति को बढ़ावा देने की प्रतिबद्धता स्पष्ट है। शिविर का उद्घाटन महाराजा सवाई पद्मनाभ द्वारा वैदिक मंत्रोच्चारण और पारंपरिक दीप प्रज्वल के साथ किया गया। उन्होंने प्रशिक्षकों का माल्यार्पण कर स्वागत किया और बच्चों को पर्यावरण से जोड़ने के लिए पौधे और परिंदे वितरित किए। इस अवसर पर एस एम एस द्वितीय संग्रहालय की एग्जीक्यूटिव ट्रस्टी रमा दत्त भी उपस्थित रही। शिविर में इस बार विद्यार्थियों को पहली बार वैदिक ज्योतिष का ज्ञान दिया जाएगा। इसके साथ ही विद्यार्थियों को जंतर मंतर स्मारक का भ्रमण भी करवाया जाएगा, जहां दौलत सिंह उन्हें जन, जंतर मंतर के इतिहास और उससे जुड़े तथ्यों की विस्तृत जानकारी देंगे। इस प्रशिक्षण शिविर का समन्वय रामू रामदेव द्वारा किया जा रहा है, जो बाबूलाल मारोटिया के साथ पारंपरिक चित्रकला कार्यशाला का संचालन भी करेंगे।
आज विश्व धरोहर दिवस है, हमारे साथ में महाराजा सवाई padmanabh singh मौजूद हैं। सर, विश्व विश्व धरोहर दिवस आज पूरा देश मना रहा है और जाहिर सी बात है जयपुर का जो आर्ट एंड कल्चर है वो भी एक तरीके से धरोहर के रूप में देखा जाता है। और लास्ट दो साल कोविड की अगर हम बात करें तो टूरिस्ट की संख्या में काफी हम देख सकते हैं कमी आई है, जो कि धीरे धीरे हालांकि बढ़ रही है। तो इसे देखते हुए क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, मैं मानता हूं कि म्यूजियम्स जो हैं वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है हर देश का, और ख़ास करके जयपुर जैसा शहर जो मैं मानता हूँ देश में ही नहीं पूरे पूरी दुनिया में, अगर आप म्यूजियम्स की बात करें, हिस्ट्री की बात करें, आर्किटेक्चर की बात करें, आर्ट की, craft की बात करें, उनमें मैं मानता हूँ कि हम पूरी दुनिया में सबसे आगे हैं।
अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस के अवसर पर सिटी पैलेस में सांस्कृतिक विरासत प्रशिक्षण शिविर का शुभारंभ हुआ है। His highness.
और इसी कारण जो म्यूजियम्स हैं जयपुर के, उनका एक बहुत बड़ा उनकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि इस मैसेज को वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचा सके। उसी के साथ साथ म्यूजियम्स का एक एजुकेशनल पर्पस भी होता है।
इसीलिए हम लोग, आप जैसे आज पधारे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप पधारे। हमारे यहाँ जो समर कैंप है जहाँ पर हमारी जो बहुत जयपुर की तरह तरह की कलाएं हैं, उनमें सिर्फ आपकी हैंड स्किल्स ही नहीं, उसके अलावा आपकी डांस, सिंगिंग, बहुत सारी चीज़ें हैं, उनको हम सिखाते हैं लोगों को। और आशा यही है कि हम लोग अलग अलग मीडियम से ये जो इन्फॉर्मेशन है, ये जो एक हमारी धरोहर है, उसको हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ जोड़ सकें। तो यही हमारी आशा रहेगी। आपने फरमाया कि पिछले कुछ सालों में कोविड के कारण टूरिज्म में फ़र्क ज़रूर पड़ा है, बट मैं मानता हूं कि क्योंकि हमारा यहाँ पर जो बैकबोन है, क्योंकि हमारा यहाँ पर जो कंटेंट है वो इतना मजबूत है कि जैसे ही दुनिया आ सकेगी जयपुर, वो दुनिया आएगी जयपुर। तो आ, मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मैं पॉजिटिव हूँ और ऑफ कोर्स भगवान के आशीर्वाद के साथ आ, आशा करूँगा कि सारा हमारा जो टूरिज्म है, इंडस्ट्री पूरी बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, वो it goes from strength to strength.
महाराज साहब, एक आखिरी सवाल यह है कि जो हमारे जयपुर की जो पहचान है, हमारा सिटी वाला एरिया है, परकोटे वाला जो एरिया है, उसको भी काफी अगर हम टूरिज्म के हिसाब से देखें तो उसको अभी काफी और सुधार की जरूरत है धीरे धीरे, क्योंकि कई चीजें उसमें खराब भी हुई हैं, हालांकि रेस्टोरेशन का काम लगातार जारी है, उसे लेकर क्या कहेंगे?
मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जो टूरिज्म का पोर्टफोलियो है वो अब मेरी नज़र में बहुत सुरक्षित हाथों में है। आ, मैंने आज तक देखा है टूरिज्म मिनिस्टर आते हैं, काम करते हैं, ना करते हैं। मेरी मदर के केस में ये उनके परिवार का बनाया हुआ है, तो आपका अगर घर, जैसे आप अपना खुद का घर संभालते हैं, आपके घर में अगर पेंट भी नहीं होता तो आपको दर्द होता है पर्सनल लेवल पे। तो मेरी मदर के साथ ऐसा केस है, उनको अगर छोटा सा, मैं उनके साथ जयपुर में इधर उधर ड्राइव करता हूँ और थोड़ा सा भी उनको अगर आ, लगता है कि आर्किटेक्चर में या जयपुर की जो ब्यूटी है उसमें कुछ डैमेज आ रहा है, तो उनको एक पर्सनल लेवल पे जो है वो दुख होता है। आ, तो मैं मैं मेरे को पूरा भरोसा है कि आने वाले पाँच सालों में आपको एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा।
सर, चैनल के माध्यम से टूरिज्म टूरिस्ट को और जयपुर वासियों को क्या कहना है?
मैं टूरिस्ट को तो कहना चाहूँगा कि पधारो हमारे देश <laughs> और जयपुर वासियों को कहना चाहूँगा कि जो हमारी एक हॉस्पिटैलिटी की एक जो जो हमारा यहाँ ट्रेडिशन है जयपुर का, उसको आप मेंटेन करें और देश से और विदेश से लोगों को यहाँ पर आप स्वागत करें, उनका welcome करें, उनको हमारे जो तौर तरीके हैं उनको दिखाएं। और और बस यही यही मैं आशा करूँगा कि पूरा जो पूरी एक जो दुनिया है उसको हम जयपुर लाएं और उनको हमारा यहाँ जो यहाँ की जो सुंदरता है वो उनके साथ शेयर करें।
ये थे हमारे साथ महाराज सवाई padmanabh singh. उनका साफ तौर पर कहना है कि आज विश्व धरोहर दिवस के इस शुभ अवसर पर जयपुर का जो आर्ट और जयपुर का जो कल्चर है वो पहले की तरह ही बना रहे, उसका आकर्षण पहले की तरह बना रहे, इसके लिए काम हो रहे हैं और भी ज्यादा इस पर ध्यान देने की जरूरत है। और जो न सिर्फ जयपुर वासी बल्कि जयपुर में जो टूरिस्ट आ रहा है उसके लिए भी महाराज साहब का ये कहना है कि आप ज्यादा से ज्यादा संख्या में जयपुर आएं और आपके लिए टूरिज्म को लेकर, जयपुर की धरोहर को लेकर जो भी नवाचार किए जाने जरूरी है वो जरूर किए जाएंगे। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।